जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी 12 जनवरी 2024 के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दिन कैसा रहेगा, इस दिन ग्रहों की स्थिति क्या कहती है, नक्षत्र क्या रहेंगे, सारी जानकारी मिलेगी इस वीडियो में विस्तार से। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं चैनल के साथ। तो देखिए, 12 जनवरी का दिन शुक्रवार का दिन है और ये जो दिन है इस दिन उत्तराषाढ़ा नक्षत्र और श्रवण नक्षत्र रहेगा और साथ ही जो चंद्रमा की स्थिति है वो मकर राशि में आ जाएगी, यानी शनि की राशि में चंद्रमा की स्थिति होगी। लेकिन कई तरह के योगों का निर्माण इस दिन हुआ है। सबसे पहली चीज तो इस दिन हर्षण नाम का योग बना हुआ है जो काफी शुभ योग माना जाता है। इसके अलावा लक्ष्मी योग भी बना हुआ है, बुधादित्य राजयोग बना हुआ है और साथ में यहाँ बना हुआ है शश योग। तो देखिए, सिंह राशि के जातकों को शश योग का लाभ आज देखने को जरूर मिलने वाला है। इसके अलावा मैं बताऊंगी आपको आज के दिन का शुभ समय कौन सा है जो सबसे अच्छा आपके लिए रहेगा और शुभ रंग आपके लिए कौन सा रहेगा जिससे आज आपके जीवन में कई तरह के अच्छे बदलाव भी हो सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले स्वास्थ्य के बारे में ही बात कर लेते हैं। स्वास्थ्य का आपको आज ध्यान रखने की आवश्यकता है क्योंकि आ, कुछ तो एक तो मौसम और दूसरा आप अगर बाहर के खाने ज़्यादा खा रहे हैं, तली भुनी चीज़ें ज़्यादा ले रहे हैं तो आपको थोड़ी दिक्कतें हो सकती हैं। तो यहाँ अपने स्वास्थ्य का आपको अच्छे से ध्यान रखना है। इसके साथ ही धन संपत्ति के मामले में आज का दिन काफ़ी बेहतर है। व्यवसाय करने वाले लोगों की मैं बात करूं तो आज का दिन उनके लिए भी बहुत अच्छा होने वाला है। आज आप अपने दोस्तों के साथ बाहर जाकर कुछ खुशी के पल ज़रूर बिताने वाले हैं। खुशी के पल क्यों? क्योंकि जब भी दोस्तों के साथ होंगे तो खुशी के पल ही दिखाई देंगे। आज आपका ऊर्जा से भरपूर, जिंदा दिल और गर्मजोशी से भरा व्यवहार आसपास के लोगों को भी खुश कर देगा। देखिए, आपके लिए जो प्रेम है वो एक बाहर की तरह है, फूलों, रोशनी, तितलियों से भरा हुआ, और ये आपके अंदर की रोमानियत को बाहर निकाल कर लाता है। तो प्रेम जीवन के मामले में आज दिन ऐसा ही होने वाला है जो आपके अंदर की रोमानियत को निकाल कर लाएगा और आप प्रेम जीवन से जुड़ेंगे। मकर राशि के चंद्रमा हैं। मकर राशि के जो चंद्रमा ये छठे भाव के हैं, आपके छठे भाव में स्थित हैं, तो थोड़ा सा मूड स्विंग भी हो सकता है। आप अपना ध्यान एक चीज पर केंद्रित करना चाहेंगे लेकिन वो हो नहीं पाएगा क्योंकि आज ऐसी ही चीजें होने वाली हैं। तो आपको एक तो अपनी जो एक योजना जरूर आज के लिए बनाएं कि आपको क्या-क्या काम करने हैं। अगर आप उन सबको क्रम में रखेंगे ना तभी आप अपने सभी कामों को पूरा कर पाएंगे। क्योंकि आज मूड मैंने कहा कि स्विंग होता रहेगा, करने कुछ जा रहे हैं लेकिन मन में आ गया कि नहीं यार वहां चलते हैं तो ये कार्य हो जाएगा और जिस कार्य को करने जा रहे हैं वो छूट जाएगा। तो थोड़ा सा आपको यहाँ ध्यान जरूर रखना होगा। हालांकि मेहनत बहुत अच्छे से करेंगे आप, और एक ये जो गुण है ना आपका, ये हर छोटी छोटी से और बड़ी मुश्किलों से भी आपको पार कर देता है। बस व्यवस्थित ढंग से आपको काम करना है और खुद पर भरोसा रखना है। आप पाएंगे कि चीज़ें आपके हिसाब से चलेंगी और सब कुछ ठीक भी होगा। अगर मैं इस दिन के शुभ रंग की बात करूं तो देखिए, आप इस दिन जो ग्रीन कलर है ना वो पहनेंगे तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। ग्रीन कलर आज के लिए आपके लिए बहुत ही उत्तम रहने वाला है। अगर आपकी योजना है कुछ नया करने की तो इस दिशा में आज आप अपना पहला कदम बढ़ा सकते हैं कि आपको कुछ नया करना है तो उससे जुड़ने की ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें, उसको शुरुआत करने की कोशिश करें। नए काम की शुरुआत करनी है तो आज कर सकते हैं, आज का दिन अच्छा है। आने वाले समय में आपको उससे लाभ ही मिलेगा, तो इन चीज़ों का ध्यान रखें। भौतिक वस्तुओं के प्रति बहुत मोह जागृत होगा अचानक से कि जीवन में आपको जो चाहिए सर्वश्रेष्ठ चाहिए। वैसे भी सिंह राशि के लोगों के अंदर ये क्वालिटी होती है क्योंकि ये सूर्य की राशि है, राजा है ये, इसलिए मन में इनके में ये चीज़ें होती हैं कि मुझे ये भी चाहिए, मुझे वो भी चाहिए, सर्वश्रेष्ठ चीज़ें इनको चाहिए होती हैं। लेकिन आज मन बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ों को पाने का रहेगा और आप जानते हैं कि इस राह पर चलने का कोई छोटा मार्ग तो है नहीं, इसीलिए आपको मेहनत करनी है और जीवन को वित्तीय रूप से संतुष्टि की राह पर लेकर जाना है। सुकून की तलाश ज़्यादा ज़रूरी है। पहले अपने आप को उस काबिल करें और तब अपनी इच्छाओं को पूरा करें। तब तक अपने लक्ष्य से भटकें नहीं। लक्ष्य को जितनी जल्दी पूरा करेंगे उतनी जल्दी आपकी इच्छाएं भी पूरी होंगी। तो इसलिए लक्ष्य से बिल्कुल नहीं भटकना है, वहीं ध्यान केंद्रित कर कर आपको चलना होगा, तभी तो चीज़ों को प्राप्त कर पाएंगे। छठे भाव के चंद्रमा है और ये जो छठा भाव है ये रोग ऋण शत्रु का भाव भी होता है, साथ में प्रतियोगिताओं का भी होता है। लक्ष्मी योग भी बना हुआ है। तो ये बिजनेस में आपको नई तकनीकी अगर आप अपनाते हैं तो आप अपने हर एक ऑर्डर को पूरा कर पाएंगे समय पर। तो नई तकनीकों से ज़रूर जुड़े। अपने कार्यस्थल पर गैर कानूनी गतिविधियों और आलस, इनसे दूरी बनाकर रखें, ठीक है, वरना ये बहुत ज़्यादा आपको नुकसान कर सकती है। क्योंकि जो आलसी व्यक्ति को विद्या, अनपढ़ मूर्ख को धन और निर्धन व्यक्ति को मित्र और अमित्र व्यक्ति को सुख कहा जाता है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखें, आप अपने लक्ष्य को भी प्राप्त कर पाएंगे और उसकी संभावनाएं भी ज़्यादा रहेंगी। अब मैं बात करूं प्रेम जीवन की। देखिए, युवा वर्ग अगर किसी से प्रेम करते हैं तो अपने विचार और भावनाएं सही समय पर व्यक्त कर दें, क्योंकि सही समय पर किया गया कार्य ही अच्छे फल देता है। जो स्टूडेंट हैं वो अपना प्रोजेक्ट समय पर जमा कर दें, अगर प्रोजेक्ट आपको देना है। प्रेम और वैवाहिक जीवन में आज आपको कोई सरप्राइज गिफ्ट भी मिल सकता है। परिवार के साथ किसी धार्मिक कार्यक्रम से जुड़ सकते हैं, जहां दान पुण्य करके आप अपने मन में शांति ला सकते हैं। तो कई चीज़ें होती हैं जिनको आप अपने लिए अच्छा बनाते हैं, वो आप अपने लिए करते हैं। तो ये चीज़ें उसी तरह से काम करती हैं। अगर आप दान पुण्य के कार्य करेंगे तो वो आपके लिए है। यदि आप विवाहित हैं तो एक चीज़ और काम करना है कि बहस ना करें। किससे? जीवन साथी से बिल्कुल भी बहस ना करें। इस चीज़ का तो खास तौर से आज आपको ध्यान रखना होगा।
सिंह राशि के जो जातक हैं उनको आज घूमने फिरने का भी कोई नए मौके मिल सकते हैं। कोई आपको यहाँ घूमने फिरने के लिए यानी टूर पर जाने के लिए आज आपको कोई प्रपोज कर सकता है या कह सकते हैं कोई पूछ सकता है। तो हो सकता है कि आपका प्लान बन जाए और आप उसके साथ घूमने के लिए निकल भी जाएं। बाहर जाने का प्लान बहुत ज़बरदस्त यहाँ बना हुआ है। और आ, कोई भी अगर कोई भी खराबी अगर आपके जीवन में चल रही है, यानी कार्य क्षेत्र में किसी चीज़ की भी कुछ चल रही है, तो उसी के बारे में सोचकर कीमती वक्त को बर्बाद ना करें। ज़्यादा से ज़्यादा समय जो है ऐसी चीज़ों की तरफ लगाएं जो आपको बेनिफिट देने वाली हैं। आज जो व्यवसाय करने वाले जातक हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा समय है। और मैं यहाँ देखिए आपके लिए जो शुभ समय बताऊंगी आज, वो दोपहर में तीन बजे से शाम के पाँच बजे तक का बहुत अच्छा समय है। इस समय के अनुसार अगर आप अपने शुभ कार्यों को करेंगे, जो अपने आप के लिए इम्पोर्टेंट काम है उनको आप करेंगे, तो यहाँ सक्सेस होने के सबसे ज़्यादा चांसेस हैं, क्योंकि इस समय अवधि में किए गए कार्यों का अच्छा रिजल्ट आपको प्राप्त होगा, अच्छे रिजल्ट भी प्राप्त होंगे और उनसे आपको लाभ भी अच्छे देखने को मिलेंगे। अगर आप लकी नंबर चाहते हैं, क्या आज आपके लिए लकी नंबर होने वाला है, तो वो है सिक्स। सिक्स नंबर आज आपके लिए बहुत लकी रहेगा। उपाय हम उपाय के बारे में जानते हैं, क्या उपाय आप कर सकते हैं। घर से बाहर निकलेंगे तो मस्तक पर केसर का तिलक लगाकर निकलें, इससे स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा और चीज़ें ज़्यादा अच्छे से दिखाई देंगी, अच्छे से समझ में आएंगी, यानी आप अच्छे से चीज़ों को ऑब्जर्व कर पाएंगे। तो ये कार्य करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।